दोस्तों, हमारे पास एक ल्यूमिनस का यूपीएस है। मैं जानता हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों के पिछले वीडियो में सवाल था कि भाई यूपीएस को कितने देर के लिए मैं चार्ज करूं, क्योंकि मेरा यूपीएस ज्यादा देर तक मुझे बैटरी बैकअप दे ही नहीं रहा है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके पास भी एक यूपीएस है और आपका यूपीएस भी लंबे समय तक बैटरी बैकअप दे, तो उसके लिए आपको सबसे पहले यूपीएस को सही तरीके से यूज करना होगा। जी हाँ, अगर आप यूपीएस को सही तरीके से यूज नहीं करेंगे तो फिर चाहे आपका यूपीएस किसी भी कंपनी का क्यों ना हो, पर वो यूपीएस आपको सही से बैटरी बैकअप कभी नहीं देगा। अब दोस्तों, यूज करने का सही तरीका क्या है ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले मैं आपको यूपीएस के सारे फंक्शंस के बारे में बता दूं, सारी चीजें दिखा दूं। गाइस, आप यहां पर देख सकते हैं ये वाली जो बटन है, आपको तो पता ही होगा कि ये बटन पावर ऑफ ऑन करने के लिए दिया गया है। इस बटन को दबाकर आप यूपीएस की पावर को ऑन कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ मैं आपको बता दूं कि पीछे के साइड पे अगर हम बात करें तो यहां पर आपको तीन आउटपुट के पिंस देखने को मिल जाते हैं। हमारे पास एक प्लग भी मिलता है और ये है इनपुट करंट का प्लग। इसे आपको अपने इलेक्ट्रिक बोर्ड पर प्लग इन करना है, स्विच को ऑन करना है। जैसे ही आप स्विच को ऑन करेंगे, यहां पर जो आपकी एक ग्रीन कलर की एलईडी दी गई है, ये वाली एलईडी ब्लिंक होना स्टार्ट हो जाएगी। यानी कि आपको ये बताएगी कि अब हमारे यूपीएस के अंदर करंट आ चुकी है और ये एलईडी लगातार ब्लिंक होगी। ठीक है, तो जब ये यूपीएस चार्ज कंडीशन में होगा तो ये ग्रीन कलर की एलईडी एक बार ब्लिंक होगा, फिर बंद होगा, फिर ब्लिंक होगा, फिर बंद होगा। अब यहां पर दूसरे नंबर पर आपको एक येलो कलर की एलईडी देखने को मिलेगी। अब दोस्तों, इस येलो कलर एलईडी का क्या काम है, पहले तो आप ये जान लो कि जब आप इस यूपीएस को यूज करेंगे और यूज करने के दौरान अगर इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाती है तो फिर ये ग्रीन वाली एलईडी बंद हो जाएगी और ये येलो कलर की एलईडी ब्लिंक होगी और ये आपको ये इंडिकेट करेगी कि अब आपका इलेक्ट्रिसिटी कट चुका है। तो अगर आप इस यूपीएस से किसी भी चीज को यूज कर रहे हैं तो उस चीज को जल्दी खत्म करें और यूपीएस को ऑफ करें, क्योंकि हम ज्यादा देर तक बैकअप नहीं देने वाले हैं। उसके बाद हमारा यहां पर आता है एक रेड कलर के एलईडी, और ये रेड कलर की एलईडी किस लिए दिया गया है ये भी मैं आपको बता दूं। दरअसल ये रेड कलर की एलईडी जब आप इस यूपीएस को यूज करेंगे और अगर यूज करते वक्त इस पर ओवरलोड आएगी तो ये रेड कलर की एलईडी ब्लिंक होगी और ये एक विप भी क्रिएट करेगी, जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि अब आपकी यूपीएस पर ओवरलोड आ रही है। तो अब आपको यहां पर अगर आपने ज्यादा प्लग इन किए होंगे तो उन प्लग्स को निकालना है और ओवरलोड को कम करना है। तो दोस्तों, अब आपने इन तीनों एलईडीज के बारे में जान लिया कि ये तीनों एलईडीज किस काम के लिए है, ये बटन किस काम का है, आपने ये जान लिया। अब आप जानो कि यूपीएस को सही तरीके से यूज कैसे करना है। तो दोस्तों आप देखो यार, ये एक यूपीएस है, इसके अंदर एक 12 वोल्ट की बैटरी दी जाती है और जो 12 वोल्ट की बैटरी है वो आपको ज्यादा टाइम तक तो बैकअप दे नहीं सकता, क्योंकि इस यूपीएस से आप या तो एक मॉनिटर यूज करेंगे, एक सीपीयू यूज करेंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक मॉनिटर एक सीपीयू यूज करते हैं तो ठीक है, ये आपको 15 मिनट तक बैकअप दे देगा, लेकिन अगर आप इसके अलावा एक मॉनिटर यूज कर रहे हैं, एक सीपीयू यूज कर रहे हैं, एक मोबाइल चार्जर यूज कर रहे हैं और आप इससे उम्मीद रख रहे हैं कि ये आधे घंटे से ज्यादा बैकअप देगा, तो मैं आपको बता दूं, आप फिर चाहे किसी भी कंपनी का यूपीएस ले लो, वो आपको बैकअप नहीं देने वाला है, क्योंकि ये यूपीएस बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज का है, एक छोटा यूपीएस है, इसके अंदर 12 वोल्ट की एक छोटी सी बैटरी है। इस वजह से ये यूपीएस आपको ज्यादा देर तक पावर सप्लाई नहीं दे सकता है, ये आपको सिर्फ 10 मिनट से 15 मिनट तक ही सप्लाई दे सकता है। तो आपने जाना कि एक यूपीएस आपको कितने देर तक सप्लाई दे सकती है, ये वाला यूपीएस आपको ज्यादा देर तक सप्लाई नहीं दे सकती है। तो अगर आप इससे बहुत बड़ी कुछ एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं तो आपको वो एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ये यूपीएस सिर्फ आपको 10 टू 15 मिनट्स तक ही बैकअप दे सकता है, क्योंकि इसके अंदर एक कॉम्पैक्ट साइज की बैटरी यानी कि छोटी सी बैटरी यूज की गई है और वो बैटरी 12 वोल्ट की है, तो इसलिए ये यूपीएस आपको ज्यादा देर तक बैटरी बैकअप नहीं दे सकता है। इसलिए आप या तो कोशिश करें कि यहां पर आप कम चीजों का यूज करें, आप कम प्लग इन करें, कम चीजें यूज करें। अगर आप कम चीजें यूज करेंगे तो ये थोड़ा ज्यादा दे सकता है, अगर आप ज्यादा चीजें यूज करेंगे तो ये कम बैटरी बैकअप देगा। अब दोस्तों देखो यार, एक सवाल और आता है मेरे कमेंट्स में, मैंने लोगों के अक्सर सवाल देखे हैं कि भाई इस यूपीएस को कितने देर तक चार्ज करें। तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि इस यूपीएस को हमें कितने देर तक चार्ज करना होता है। दरअसल सवाल उनका ये नहीं होता कि इस यूपीएस को कितने देर तक चार्ज करें, उनका सवाल ये होता है कि सर मैं प्लग इन करके इस यूपीएस को यूज तो कर रहा हूं, अभी सपोज दैट कि मैं अभी सिस्टम यूज कर रहा हूं इस यूपीएस से और उसके बाद अब मेरा सिस्टम का सारा काम हो गया कंप्लीट, तो मैं अपने मॉनिटर को ऑफ कर रहा हूं, अपने सीपीयू को ऑफ कर रहा हूं, तो क्या मैं ऑफ करने के बाद भी इसे चार्ज करूं या फिर इसके भी इस पावर बटन को ऑफ कर दूं? दोस्तों देखो यार, मैं आपको बता दूं, आपको मॉनिटर और सीपीयू को ऑफ करना है, इसके भी पावर बटन को ऑफ कर देना है और उसके बाद ये वाली प्लग जो आपके इलेक्ट्रिक बोर्ड पर कनेक्ट होंगी, इस प्लग के स्विच को आपको ऑफ नहीं करनी है, वो आप अपने हिसाब से चार्ज करें। इस यूपीएस को आप चार्ज कर लेंगे तो वो बाद में भी आपको बैटरी बैकअप देगी। तो आपको यह कोशिश करनी है कि इस यूपीएस को जितना देर आप यूज करें उतनी देर तक तो चार्ज करें और उसके बाद भी आप इसके स्विच को ऑफ ना करें तो ज्यादा बेहतर है। अगर आपका काम लंबे टाइम तक के लिए चलता है तो आप इसके स्विच को हमेशा ऑन रखें और अगर आपका काम शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए है तो आप इसके स्विच को ऑफ कर दे, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप इसे अपने हिसाब से यूज करो यार, ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है कि इसे यूज करने के लिए आपको बहुत ज्यादा कुछ सोचना होगा। ये एक छोटा सा यूपीएस यार, इससे ज्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखो, बस यही बात बोलूंगा मैं आपको। तो अगर आपको ये सारी जानकारियां पसंद आई है तो वीडियो के लिए लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार, क्योंकि नए चेहरे को कोई सपोर्ट करना नहीं चाहता है। तो आपसे मेरी दिल से रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं आपको इस तरह की और एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना। चलो फिर टाटा, जय श्री राम।